नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। SPN9NEWS में आज बातचीत करने वाले हैं अजान, लाउड स्पीकर और हनुमान चालीसा के बाद अब raj thackeray का क्या होगा। raj thackeray के तेवर भी बदलते नजर आए, उद्धव ठाकरे के भी तेवर बदलते आए, कोर्ट का झटका भी उन्हें लगा, फटकार भी लगा। तो आज इसी सवाल पे बातचीत कर रहे हैं कि अब महाराष्ट्र में raj thackeray का क्या होगा। नगर निगम के चुगा-, चुनाव होने वाले हैं, क्या उसको लेकर raj thackeray का क्या प्लान रहेगा। साथ ही ये भी जानने वाले हैं कि गैर वारंटी जो जाहिर हो गई है लेकिन गिरफ्तारियां नहीं हो रही है, खास करके raj thackeray की आखिर क्यों। इन्हीं तमाम सवालों पे बात करेंगे, लेकिन आखिर में एक और अहम सवाल वो ये कि क्या उद्धव ठाकरे का इस्तीफा तो नहीं हो जाएगा। इस्तीफा की वजह ये कि जिस तरह से हालात बेकाबू हुए, जिस तरह से हनुमान चालीसा बजाए गए और जिस तरीके से अभी भी उन पर हमला किया जा रहा है raj thackeray की तरफ से, तो क्या उनकी कहीं इस-, इस्तीफा तो नहीं देना पड़ेगा। इन्हीं तमाम सवालों पे खुलकर आज बातचीत करेंगे। अ, बेहद खास मेहमान मेरे साथ मौजूद है प्रांशी। प्रांशी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले सवाल की ओर रुख कर रहे हैं। पहला सवाल ये कि आपने देखा कि नवनीत राणा पे कार्रवाई हुई, आपने ये भी देखा प्रांशी कि उनके पति रवि राणा पे भी कार्रवाई हुई, यहाँ तक कि जेल भी भेज दिया गया, राजद्रोह का मुकदमा भी लगाया गया, लेकिन जिसने इस आग को लगाया, जिसने इस आग को सुलगाया, उस पे अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। क्या ये समझा जाए, आ, आ, वो कोई और नहीं, वो raj thackeray हैं, आप भी जानते हैं। तो क्या आपको लगता है कि अब उद्धव ठाकरे की जो सरकार है क्या उन पे कार्रवाई करेगी? क्या इसलिए तो कार्रवाई नहीं करेगी क्योंकि सरकार ये भी बचना चाहती है ताकि अगर कार्रवाई करेंगे तो उसके बाद से जो है महंगाई, बेरोजगारी जैसे मुद्दों पे बात होगी। क्या raj thackeray पे इसीलिए कार्रवाई नहीं की जा रही ताकि इन मुद्दों पे बातचीत ना हो? प्रांशी।
हाँ, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया कहना चाहूँगी सर। और अगर यहाँ पर बात की जाए अ, मनसे प्रमुख raj thackeray के बारे में, जैसा कि उन्होंने सबसे पहले इस मुद्दे को उठाया, लाउड स्पीकर विवाद को सबसे पहले उन्होंने उठाया था, जिसके बाद हमें अलग-अलग राज्यों में ये मुहिम देखने को मिली है, जो बहस जो छिड़ी हुई है उत्तर प्रदेश में, इसका अ, समाधान निकाल लिया गया।
एग्जैक्टली, बिल्कुल। हम्म।
योगी आदित्यनाथ जो मुख्यमंत्री का पद संभाल रहे हैं, उन्होंने बेहतरीन तरीके से इसका समाधान निकाला है, जो तारीफ काबिल है। उन्होंने यहाँ पर raj thackeray ने जिस तरीके से उनकी तारीफ की, लेकिन अब इसी बीच raj thackeray की नजदीकी बीजेपी के साथ बढ़ती हुई नजर आ रही है और दूसरी ही तरफ उद्धव ठाकरे की जो नजदीकी है वो कांग्रेस के साथ देखने को मिल रही है।
हम्म, बहुत बड़ी बात कह रही है, बिल्कुल।
तो ऐसे में उधर हाँ बिल्कुल, और उद्धव ठाकरे को लेकर यहाँ पर इस्तीफे की तरफ इसलिए लोगों का रुख नजर आ रहा है कि कहीं ना कहीं उद्धव ठाकरे यहाँ पर कमजोर पड़ते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि अब जो बड़ी चीज हमें देखने को मिली है कि शिवसैनिक खुद raj thackeray के समर्थन में उतर आए हैं, क्योंकि लाउड स्पीकर विवाद को लेकर जिस तरीके से उन्होंने ऐलान किया और उन्होंने उस अल्टीमेटम को
<laughs> और उनके साथ सरकार भी है, बिल्कुल। <coughs> हम्म। हम्म। हाँ। नहीं नहीं प्रांशी, मैं रोकना चाहूंगा आपको अ, बिल्कुल, क्योंकि जो आप बड़ी बात कह रही है ना कि उद्धव ठाकरे थोड़ा झुकते नजर आ रहे हैं, कि यही वजह तो नहीं है कि उनकी गिरफ्तारियां नहीं हो रही हैं, और क्या ये भी तो वजह नहीं कि अगर गिरफ्तार हो जाएंगे तो माहौल और खराब हो जाएगा, क्योंकि राज ठाकरे के भी समर्थक बहुत हैं। क्योंकि आप देख, आपने देखा होगा कि औरंगाबाद में जब महारैली निकली तो वहां लाखों की संख्या में उनके समर्थक मौजूद हुए। क्या इस वजह से भी उनकी गिरफ्तारी नहीं हो रही कि माहौल और खराब हो जाएगा क्योंकि उनके चाहने वाले लोग बहुत हैं?
बिल्कुल ठीक कहा आसिफ सर आपने, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि इस विवाद के बीच जहां एक तरफ ठाकरे वर्सेस ठाकरे हमें महाराष्ट्र में देखने को तो मिल रहा है, लेकिन इस बीच में तो अब ए I am I am भी उतर आई है। जी हाँ, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने अब ये दावा कर दिया है कि यदि औरंगाबाद में रैली की गई है जिस तरीके से शानदार तरीके से, तो ए I am I am की तरफ से ये बयान आ चुका है तो हम भी रैली कर सकते हैं।
<laughs> बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
यहाँ पर लोग इतने सारे नजर आए हैं और इतनी ही तादाद में हम भी रैली करेंगे, तब हम देखेंगे कि कार्रवाई क्या कुछ कर सकता है पुलिस प्रशासन। और दूसरी ही तरफ शिवसेना की तरफ से भी रैली का आयोजन किया गया है औरंगाबाद में।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो यहाँ पर आसिफ सर देखने वाली बात यह है कि राज ठाकरे जो कदम बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं, उसी कदम पर चलती हुई उद्धव सरकार नजर आ रही है। अयोध्या में रैली निकालने को लेकर, अयोध्या दौरे को लेकर जो दावे किए जा रहे हैं, आदित्य ठाकरे जल्द ही बारह से मई, बारह से चौदह मई के बीच वहां पर पहुंच सकते हैं और वोटिंग बैंक पर बात की गई है।
हम्म। हम्म।
और राज ठाकरे जी।
राज ठाकरे, राज ठाकरे जी। लेकिन एक सवाल ये भी है अ, प्रांशी, क्या आपको नहीं लगता कि ये जो इतना बेफजूल का जो तवज्जो दिया गया अजान, हनुमान चालीसा लाउड स्पीकर पे, क्या आपको नहीं लगता कि इससे फायदा क्या है? क्या जनता को इससे कोई फायदा है क्या, या फिर वाकई में जनता को ही गुमराह करने के लिए इस मुद्दे पे बात किया गया, इतना तवज्जो दिया गया? क्योंकि वहां की जनता से हमने जब लाइव सेशन किया तो वो लोग कह रहे हैं कि इस तव-, मुद्दे पे इसलिए तवज्जो दिया जा रहा है ताकि महंगाई पे बात ना हो, ताकि बेरोजगारी जैसे मुद्दे पे बात ना हो, और दोनों चाहे वो सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हो, इस पे जो है घूम फिर कर अपना हिंदू मुस्लिम करते रहे। क्या आपको लगता है कि इससे, अ, महाराष्ट्र की जनता का फायदा होगा? क्या इससे मुसलमानों का फायदा होगा? क्या इससे हिंदू, हिंदुओं का फायदा होगा? क्या आपको लगता है कि किसी, अ, एक जाति को फायदा हो सकता है इस तरह के मुद्दे पे बात करने से?
देखिए, जिस तरीके से यहाँ पर जो विवाद देखने को मिला है, इससे फायदा तो धर्म के मुताबिक किसी को नहीं होने वाला है। जिस तरीके से आपने कहा कि बेरोजगारी को लेकर यहाँ पर क्या कोई फायदा हो सकता है, बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि कोरोना वायरस महामारी के बाद हर जगह के हालात बिगड़ते हुए नजर आए और ऐसे में देखा जाए तो कोरोना के बाद उद्धव ठाकरे की जो सरकार है महाराष्ट्र की आवाम पर ध्यान देती, उससे पहले ये मुद्दा खड़ा हो गया है।
हम्म, एग्जैक्टली, बिल्कुल।
तो ऐसे में लोगों के मन में सिर्फ एक ही बात आ रही है, वोटिंग बैंक को बढ़ावा देने के लिए ये कुछ किया जा रहा है।
हम्म। हाँ, बिल्कुल।
क्योंकि यहाँ पर जिस तरीके से हमें गठबंधन देखने को मिलता है कि कहीं शायद बीजेपी के साथ मिलकर वह कोई बड़े फैसले तो नहीं ले सकते हैं। अयोध्या का दौरा आखिरकार किस लिए?
एग्जैक्टली, यानी पूरा खेल जो है वो वोट बैंक के लिए है। ये बहुत बड़ी बात आप कह रही हैं। अ, तो यहीं से सवाल है, अ, कि क्या, अ, इसीलिए महाराष्ट्र, अ, कोर्ट ने भी जो है फटकार लगाया महाराष्ट्र सरकार को, यानी उद्धव ठाकरे की सरकार को, कि भाई साहब आप ये ड्रामा बंद कीजिए, आप दो हफ्ते के अंदर जो है नगर निगम चुनाव का ऐलान कीजिए और उसको जल्दी से ख़त्म कीजिए। इससे फ़ायदा किसको होगा प्रांशी? क्योंकि आप शुरुआती दौर में बहुत बखूबी तरीके से बता रही थी कि raj thackeray के इस कदम से जो लाउड स्पीकर पे जो उन्होंने ऐलान किया, आ, क्या बीजेपी पार्टी को फ़ायदा होगा? क्योंकि इसके पीछे आप कह रही हैं कि पर्दे के पीछे बीजेपी भी सपोर्ट करते नजर आ रहे हैं, नवनीत राणा के बीच में एंट्री होती है, रवि राणा की एंट्री होती है। इस मुद्दे पे बात करने से या इस पे इतना तवज्जो करने से या इतना महासंग्राम करने से फ़ायदा किस पार्टी को? अगर वोट बैंक के जहां तक आप जिक्र करें, क्या वो एमएनएस यानी raj thackeray की पार्टी है, शिवसेना यानी कि संजय राउत या उद्धव ठाकरे की पार्टी है, कांग्रेस, बीजेपी या एमआईएम असदुद्दीन ओवैसी का जिक्र करें, फ़ायदा किस पार्टी को होगा?
देखिए, अगर समय रहते ही जो पार्टी जिस बात को मान लेती है, जनता के हित में अगर जो फैसला लेती है, तो जाहिर सी बात है फायदा तो उसी पार्टी का होगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन उद्धव ठाकरे का फायदा यहाँ पर कई हद तक ज्यादा हो सकता है, क्योंकि राज्य में इस वक्त उनकी सरकार है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
मुख्यमंत्री होने के नाते अगर वह सिचुएशन को बखूबी संभाल लेते हैं जनता के हित में, तो जाहिर सी बात है उनका सबसे बड़ा फायदा होने वाला है।
हम्म।
और दूसरी ही तरफ अगर वह अयोध्या का दौरा कर रहे हैं, तो अयोध्या दौरे के दौरान उनके बेटे आदित्य ठाकरे को लेकर जो भी दावे किए जा रहे हैं कि वह वहां पहुंचेंगे, वोटिंग बैंक को बढ़ावा दे सकते हैं, तो ऐसे में शिवसेना काफी बड़ा फायदा उठा सकती है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन यहाँ पर अगर raj thackeray अपनी बातों को मनवाते हुए नजर आए, तो कहीं ना कहीं अगर जनता को उनका फैसला पसंद आया तो उद्धव ठाकरे की जो सरकार है कई कदम पीछे हटती हुई भी नजर आ सकती है, क्योंकि नवनीत राणा के मामले के बीच हमने कई ऐसी चीजें देखी हैं।
हम्म। हम्म। एग्जैक्टली, चलिए। हम्म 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 हम्म। एग्जैक्टली। चलिए अब सिर्फ दो सवाल है प्रांशी आपसे छोटा-छोटा। एक तो पहला सवाल ये है अ, कि जो raj thackeray जो लाउड स्पीकर उन्होंने अपना बयान दिया, फिर आप कह रहे हैं अयोध्या भी जाने वाले हैं, अ, क्या वाकई में लोगों का ये मानना है, सोशल मीडिया पे लोग ये कह रहे हैं कि अपनी राजनीति रोटियां सेकने के लिए, राजनीति को चमकाने के लिए उन्होंने ऐसा किया, क्या आप भी मानती है कि हाँ इसलिए ही ऐसा किया उन्होंने raj thackeray ने?
देखिए, बिल्कुल ऐसा हो सकता है, क्योंकि राजनीति में ये सिलसिला हमेशा से ही देखने को मिलता है। जैसे जैसे कि देश के कई राज्यों में विधानसभा चुनाव करीब आ रहे हैं, तो सब तरफ यही चल रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
और ऐसे में देखा जाए तो महाराष्ट्र में तो जानबूझकर इस मुद्दे को उठाया गया है।
एग्जैक्टली। <laughs> बिल्कुल।
लाउड स्पीकर विवाद को लेकर शांति थी फिलहाल तो, लेकिन मनसे प्रमुख जिन्होंने ये विवाद उठाया है, तो ऐसे में देखा जाए तो राजनीतिक रोटी सेकने वाली जो बात है वो हर किसी की जुबान पर आ सकती है।
ठीक है। ठीक है, एक छोटा सा और आखिरी सवाल ये भी, क्या आपको लगता है कि जब तक ये मामला ठंडा नहीं होता है, क्या उससे पहले raj thackeray की गिरफ्तारी हो पाएगी?
आ, अगर यहाँ पर बात की जाए आसिफ सर, इसको लेकर मैं कोई भी दावा नहीं कर सकती, क्योंकि raj thackeray की गिरफ्तारी को लेकर
हम्म। हम्म। नहीं, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि गैर वर, गैर वारंट जो है ना वो जारी हो चुका है, इसके बावजूद नहीं।
वो गैर वारंट जो जारी हुआ है वो साल 2008 में जो मामला हुआ था उसको लेकर, क्योंकि उन्होंने हाजिरी नहीं दी थी उसको लेकर हुआ था।
हाँ। <laughs> हाँ।
क्योंकि अगर यहाँ पर raj thackeray जरा से भी डरे होते गिरफ्तारी से, तो वो इस तरीके से कदम बढ़ाते हुए नजर नहीं आते, क्योंकि raj thackeray दिन पर दिन फैसले लेते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने ऐलान कर लिया कि ये आंदोलन तो नहीं रुकने वाला है।
हम्म। चलिए। ठीक है, यही वजह है कि आज इतना घमासान मचा हुआ है। अब देखना होगा कि लोग गिरफ्तारी की भी मांग कर रहे हैं, उद्धव ठाकरे के इस्तीफे की भी मांग कर रहे हैं। कहना मुश्किल है कि क्या वाकई में गिरफ्तारी होगी या फिर इस्तीफे होगी। लेकिन प्रांशी से बात कर तो एक ही चीज़ समझ में आया कि ये नेता ना बहुत होशियार हैं, ये अपनी राजनीति रोटियां सेकने के लिए अपनी किस्मत तो चमका लेंगे, अपने सपना तो पूरा कर लेंगे, लेकिन जनता के सपने पे पानी फिर जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया प्रांशी हमें इन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहें SPN9NEWS। नमस्कार।